Hello Friends ! मेरा नाम है Sneha Sharma. Welcome to my YouTube Channel. आज हम देखने वाले हैं Maths के Important and Analytical Reasoning. Okay, Analytical Reason में हम करने वाले हैं Counting Figures. Counting Figures के आज हम ट्रेक्स देखने वाले हैं जिससे आप उपने exam में बिना time waste करें seconds में आप निकाल सकते हैं अपना answer. आज हम करने वाले हैं Counting Figures. उसमें हम देखने वाले है Number of Triangle. जिस Number of Triangle आप निकाल सकते हो चुटकियों में और आपको पता चलेगा कि आपने बहुत ही कम time लिए questions solve पर लिए. तो स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक. सबसे पहले हम इन Number of Triangle निकालने होते हैं. तो हमारा question Number One है कि अगर हमारे ट्राइंगल में adjacent line बनी हो जो हमारी base line को touch करती है. चारो figures में देख सकते हो कि इसमें triangle में हमारी जो adjacent line है it was perpendicular line touching is triangle's base line. तो इस place में हम अगर ऐसे questions आपके exam में आते हैं तो हम उसको कैसे निकालेंगे. तो first आप देख सकते क्योंकि पहला जो हमारे triangle है उसमें कितने triangle है तो इसका automatic answer है one. क्यों? क्योंकि इसमें number of triangles है one. फिर हम case two की बात करते हैं. case two में हमारी number of triangles कितने हैं? तो आप बोलोंगे इसमें है three. यासे first triangle ये, second ये और fourth हो गया हमारा पुरा. तो यह होगे three. लेकिन हम इसे as a trick कैसे निकालेंगे? This is triangle number one. This is triangle number two. इसको हम क्या करें? प्लस करेंगे. तो हमारा क्या आजाएगा? Three. तो इस तरीके से हम अपने answers निकालेंगे. तो यह है हमारी trick. Next case में देखते हैं. Next case में अगर इसे और complicated हो जाता है तो आप देख सकते हो कि तीन line base को touch कर रही है. इसमें हमारी सबसे पहले हम गिर लेंगे कितनी हमारी lines हमारी जो है वो perpendicular lines हमारी कितनी हैं? तो सबसे पहले हम first, second, third and fourth. तो इसमें हमारी four triangles हमें देख रहे हैं. तो हमने हमारी जो perpendicular lines हैं. कितनी हमारी vertical lines हैं? Four. तो इसको हम दो से पहले plus कर लेंगे. One plus two plus three plus four. तो यह आजाता है हमारा ten. तो इसमें number of triangles कितने होगे? Ten. अगर हम इसको और time बिना waste करें निकालें हमारी trick से. तो हम इसको क्या निकालेंगे? जो हमारा four है. उससे next number क्या है? five. उसको हम क्या करेंगे? multiply. four multiply by five. Okay. और divided by two. तो यह आजाएगा हमारा ten. यह जैसे हुआ? आप यह देखोगे. तो यह हुआ है हमारा submission of natural numbers की formula से. submission of natural numbers की formula है? n. n plus one divided by two. Okay. तो इसमें हमने put करा total number कितने है? हमारे total number of cards कितने है? four. और four कितने है? n के हमार four plus one divided by two. तो यह हुआएगा हमारा four multiply by five divided by two. six. तो this is our trick. जो हम tickets में निकाल सकते हैं. हमारे number of triangles आपके एक्सडाउन होगे. next हम देखते हैं. इसमें हमारे कितनी perpendicular lines है? one, two, three, four, five, six. Okay. तो कितने triangles बन रहे हैं? इसमें हमारे six. Okay. तो इन सब को हम plus कर लेते हैं. तो यह आजाएगा हमारा total twenty-one. Okay. अब हम इसको इस formula में put करेंगे. तो और जल्दी इसका answer आएगा. तो हमारा n, n plus one, twenty-five, two. इसमें हम रखेंगे twenty-one, twenty-one plus twenty. Last number है हमारा six. तो यह होगा हमारा n. तो six, six plus one, seven divided by two. तो यह आजएगा हमारा six multiply by seven divided by two, twenty-one. तो इसका answer हमने निकाल लिया through formula. तो यह आजए हमारा twenty-one. तो अगर इस type के potions आपके exam में आते हैं, तो आप यह formula यूज़ करके, जो हमारी trick है, उससे असानी से बहुत ही कम time में निकाल सकते हैं. तो यह तो बात होगे हमारी simple triangle cases की, अगर हम दूसरा question लेते हैं, जिसमें हमें कुछ ऐसी figure दी रहे हैं, जिसमें हमारी five vertical lines हमें दी रहे हैं, और इसमें दो base line है, तो इसमें हम number of triangles कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले हम जितनी हमारी vertical lines हैं, जितने triangles हैं, वोगो हम count कर लेंगे, one, two, three, four, five, six, okay, फिर उसके बाजमारी base line है, उनके triangles हम add करेंगे, count करेंगे, one and two, one and two, और फिर हम इसको करेंगे addition, सबसे पैदे हमारा यह है base line, तो one plus two is equals to three, फिर हम इन triangles को add करेंगे, one plus two is equals to three, और उसके बाद हम फिर नीचे के सारे triangles को add करेंगे, हमारे पास आदेगा one plus two plus three plus four plus five plus six is equals to twenty one, और हम इस सारे triangles को add करेंगे, तो यह होगा हमारा twenty seven, यह हमारे trick है twenty seven triangles है इस figure के अंदर, फिर हम इससे अलग एक example लेजाते हैं, अगर आपके portion में ऐसा triangle आता है, जिसमें एक vertical line और दो हमारी horizontal lines दीगे हैं, तो इसमें कैसे हमें कालेंगे number of triangles, तो हम इनको पहले name करेंगे, तो this is one and second triangle, इसमें हमारे कितने triangle one two, पिर इसको हम name कर लेके one two, अब हम इनको add करेंगे, तो यहां पे इसमें कितने triangle हैं हमारे one plus two, three, तेम इस links में कितने है, three, one plus two, three, तो total हमारे कितने होगे, nine, तो इसके अंदर हमारे nine triangles हैं, तो अगर आपके exam में ऐसे questions आते हैं, तो आपको यह trick लगाके, आपको असाली से बहुत ही कम time में आसर में जाए, तो फ्रेंट्स यह तो किया हमारा simple version, अगर हम next case में देखें, हमारे पास है एक square, यह है हमारे पास square, इस square के number of triangles हम कैसे निकालेगे, तो सबसे पहले हम number के देते हैं, triangles को first, second, three, four, तो यह है हमारा square, square का area होता है हमारा side square, तो हम क्या करेंगे जो हमारा last triangle है, four, को multiply करेंगे two से, तो आजाएंगे हमारे eight, तो यह है हमारी trick, eight, तो उसे क्या है, eight, तो इस figure में हमारे है, eight number of triangles, second address को हम और complicated कर देते हैं, तो हम अपने square में, एक horizontal line add कर देते हैं, और यह ऐसे था ही, okay, तो इसमें भी हम क्या करेंगे, इसमें triangles को numbering करेंगे सबसे पहले, first, second, third, fourth, fifth, six, और यह हमारा last triangle है, six, उसको हम multiply करेंगे two से, तो यह आजाएंगे हमारे twelve, तो इसका अंसर है, इसके अंदर twelve triangles मौजूल है, okay, तो आप भी ना time waste करेंगे, आप ऐसा निकास सकते हैं हमारे track से, उसके माद आप देखिएंगी अगर हम इससे जादा complicated करते हैं, तो हमारे पास क्या हो जाएगा, एक हमारे पास मालो, x square है, okay, और इसके अंदर एक और square है हमारे पास, okay, तो इसमें हम numbers triangles निकालेंगे, अगर आप भी potions में ऐसा complicated potions आता है, तो इसका भी हम trick से निकाल सकते हैं, तो आप ने इसको number ही करेंगे, हम सबसे पहले क्या देखिएंगे, हमारा जो outer square है, उसमें कितने triangles हैं, तो यह हम करेंगे, और एक horizontal line, और इस figure में हम निकालेंगे, okay, तो इस figure में हम सबसे पहले, outer square के triangles को numbering देदेंगे, 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8, okay, और अंदर वारी square है, उसको निकालेंगे, तो सबसे पहले हम outer square पे निकालेंगे, तो इसमें है 8 triangles, okay, तो 8 को multiply करेंगे 2 से 16, फिर उसके पहले हम inner square का triangles निकालेंगे, उसको हम सबसे निम्री करते हैं, 4, 2nd, 3rd, 4th, 7th, 6th, 7th, 8, इसके अंदर भी 8 triangles है, तो हम क्या करेंगे, 1 को multiply करेंगे 2 से 16, अब इन सबको हम add कर लेंगे, तो 16, 16, 32, तो हमारा answer है, 32 triangles present in this double square figure, okay, तो यह हमारा answer, हमने बात कर ली है, हमारे perpendicular lines वाले triangles में number of triangles कैसे निकालने हैं, अब हम बात करते हैं, जिन triangles में हमारे base line मौजूद होती है, सिर्फ उनकी number of triangles हम कैसे निकालेंगे, वह बात कम टाइम में अपनी tricks यूज कर लें, सबसे पहले हम देख लेते हैं, माल लीजिए हमारे पास एक triangle है, okay, इसमें हमारी four lines है, four horizontal lines है, और एक है हमारे पास triangle, जिसमें हमारी six horizontal lines present है, तो हम इन दोनों का, इन दोनों में number of triangles कैसे निकालेंगे, तो यह हम देखेंगे हमारी tricks से, तो इसमें क्याता है हमें simple, हमें सिर्फ हमारी lines count करनी है, कितनी है और हमें answer लिखना है, तो इसमें हैं हमारी total horizontal lines four, कैसे हैं, इसमें हम इता करना है, सिर्फ प्लस one करना है और हमारा answer आ जाया, सबसे पहले आप देख सकते हूं, this is first triangle, this is second, this is third, this is fourth, and this is left, ओके, तो हमारे total हैं 5 triangles, इसके अंदर present, तो हमारा answer आगया 5, ओके, अब हमें देख लेते हैं next figure का answer, इसमें हमारे किपनी horizontal lines है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, इसमें हमारे six present है, तो total हमें हमारे six, क्याता में हमें, plus one, और हमारा answer seven, तो इसके अंदर हमारे seven triangles present है, इसे, first, second, third, fourth, fifth, sixth, और seventh, ओके, तो यह हैं हमारे seven triangles, okay, so friends if you like my video, and find it useful, और अगर चाहते हैं के ऐसे ही, आपकी competitive examinations की video हम बनाते रहें, तो please do like, subscribe, and share with your friends who are preparing for a competitive examination, thanks so much. आपके